हेलो व्यूअर्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे schezwan fried rice. इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और मिनटों में street style schezwan fried rice बनकर तैयार हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम चावल बॉईल करेंगे, इसलिए हमने डेढ़ लीटर पानी लिया है। इस पानी में हम ऐड करेंगे एक टीस्पून नमक, साथ ही में ऐड कर देंगे एक टीस्पून तेल। तेल ऐड करने से क्या होगा कि चावल जो है वो खिले खिले और अलग रहेंगे, आपस में बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। अब इस पानी को हम हाई फ्लेम पर बॉईल कर लेंगे। पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। तो हमने एक कप बासमती चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धोकर सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए भिगोया था। इसे एक बार चला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन चावल को सिर्फ आठ से दस मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तो हमने इन चावलों को मीडियम फ्लेम पर सिर्फ दस मिनट के लिए बॉईल किया है, यानी कि हमें चावल को सिर्फ एटी परसेंट तक बॉईल करना है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और छन्नी की मदद से इन चावल का ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे। अब हमने एक पैन में तीन टेबलस्पून तेल अच्छे से गरम कर लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन, साथ ही में ऐड करेंगे एक टीस्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक। देखिए, आप यहाँ पर अदरक को बारीक काट कर भी ऐड कर सकते हैं। और कुछ सेकंड्स के लिए अदरक और लहसुन को तेल में फ्राई करेंगे। तो हमने लहसुन को तेल में सिर्फ तीस से पैंतीस सेकंड के लिए फ्राई किया है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई कप बीन्स यानी कि फणसी, साथ ही में ऐड करेंगे आधा कप बारीक कटी हुई गाजर। इन वेजिस को हम पहले ऐड करेंगे क्योंकि इन्हें पकने में थोड़ा वक्त लगता है। और इसे मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक तेल में फ्राई करेंगे। गाजर और बीन्स को हमने दो मिनट के लिए तेल में मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें बाकी के वेजिस ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर ली है एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक कप पत्ता गोभी और बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च। देखिए, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो ही आप इसमें हरी मिर्च ऐड कीजिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। अब हम इन वेजिस को लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए तेल में और फ्राई कर लेंगे। इसकी रेसिपी बहुत आसान है। अगर घर पर पहले से बचे हुए चावल है या फिर आपके पास पहले से ही बॉइल्ड राइस है तो कुछ ही मिनटों में ये बनकर तैयार हो जाएंगे।
तो देखिए वेजिस को थोड़ा क्रंची होने तक हमने मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक फ्राई कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून सोया सॉस, एक tablespoon tomato sauce add कर देंगे। इस स्टेज पर आप इसमें एक टीस्पून वाइट विनेगर यानी कि सिरका भी ऐड कर सकते हैं, हमने उसे स्किप किया है। साथ ही में ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून शेजवान चटनी। देखिए आप यहाँ पर दो टेबलस्पून शेजवान सॉस भी ऐड कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे और हाफ टी स्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करते वक्त ध्यान रखेंगे क्योंकि हमने चावल में भी नमक ऐड किया है। और इसे बढ़िया सा कलर देने के लिए इसमें ऐड करेंगे दो चुटकी रेड फूड कलर। देखिए फूड कलर यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, आप ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमने जो चावल बॉईल करके रखे हैं वो ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि चावल कितने खिले खिले हैं, आपस में बिल्कुल भी चिपके नहीं है। तो अब हम इन मसालों के साथ हल्के हाथों से चावल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऐड करेंगे हाफ कप बारीक कटी हुई हरी प्याज। देखिए हमने यहाँ पर हरी प्याज का सिर्फ ग्रीन वाला हिस्सा लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम ऑफ करने से पहले हम इसे एक मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाएंगे और फिर सर्व कर लेंगे। बने हैं ना बिल्कुल street style Schezwan fried rice. Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।